नमस्कार, आप देख रहे हैं Devbhoomi Insider. मैं हूं आपके साथ रश्मि पंवार मेहर। देश के राष्ट्रपति पद के लिए आज यानी कि 18 जुलाई को चुनाव प्रक्रिया जारी है। अभी हम विधानसभा के बाहर खड़े हैं और अंदर चुनाव प्रक्रिया चल रही है। सुबह 10 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक ये चुनाव प्रक्रिया जारी रहेगी, जिसमें उत्तराखंड के सभी 70 विधायक जो हैं वो वोट डालेंगे। इसमें 47 विधायक भाजपा के हैं, 19 विधायक जो हैं वो कांग्रेस के हैं। उसके अलावा बसपा के 2 विधायक और जो निर्दलीय विधायक है वो 2 अन्य विधायक भी अपना वोट डालेंगे। जो बसपा के 2 विधायक हैं और निर्दलीय 2 विधायक हैं, उनका समर्थन भी भाजपा को है। आज राष्ट्रपति पद की जो उम्मीदवार है भाजपा की ओर से द्रौपदी मुर्मू, उनके लिए चुनाव प्रक्रिया चल रही है। साथ ही जो विपक्ष के उम्मीदवार है यशवंत सिन्हा, जो कांग्रेस है, विपक्ष है, वो उनके लिए चुनाव में वोट डालेंगे। जो ये वोटिंग होती है ये थोड़ा आम चुनाव से थोड़ी सी अलग होती है। हम आपको बता दें कि जो ये वोटिंग होती है, जैसे कि आम चुनाव में आप जानते ही हैं कि जो जनरल इलेक्शंस होते हैं उनमें डायरेक्ट वोटिंग होती है, जनता डायरेक्ट वोटिंग करती है, जबकि जो राष्ट्रपति पद के लिए जो चुनाव होते हैं उनमें इनडायरेक्ट वोटिंग होती है। सभी सांसद और विधायक राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव प्रक्रिया में शामिल होते हैं। इसमें जो चुनाव की वैल्यू होती है वो भी अलग अलग होती है। अभी आप अंदर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी अपना चुनाव अपने इस जो चुनाव प्रक्रिया में जो उनका वोट है वो डाल चुके हैं। भाजपा का समर्थन द्रौपदी मुर्मू के लिए है और आप देख सकते हैं कि वो चुनाव में अपना वोट डालने के बाद वो निकल रहे हैं। इसके अलावा जो विधानसभा अध्यक्ष हैं खंडूरी जी, ऋतु खंडूरी जी, वो भी अपना वोट डाल चुकी हैं और उसको डालने के बाद वो यहाँ से अभी निकल रहे हैं। इसके अलावा जो सभी विधायक हैं और सांसद विधायक हैं वो भी यहाँ पर पहुँचेंगे और वो भी यहाँ पर अपना वोट डालेंगे। शाम 5 बजे तक ये प्रक्रिया जारी रहेगी।
राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू जी एक तरफा चुनाव जीत रही हैं। मतदान महज औपचारिकता है। जब उनकी घोषणा हुई थी उसी समय तय था कि वो एक तरफा जीतने वाली हैं और आज जो औपचारिक जो रह गया था उस पर आज मोहर लग रही है पूरे देश भर के अंदर से।
देखिए, मेरा प्रयास है कि देश में अंतिम पायदान पर खड़ी हुई एक आदिवासी महिला को देश के सर्वोच्च स्थान पर जो पहुंचना है उसमें एक छोटा सा योगदान करने का, और मैंने अपना योगदान किया है। और मुझे उम्मीद है कि एक आदिवासी जनजाति की महिला जो देश में अंतिम पायदान पर खड़ी थी वो प्रथम पायदान पर आ जाएंगी।
आज राष्ट्रपति का निर्वाचन था और इस निर्वाचन में मुझे भी सौभाग्य से विधायक होने के नाते प्रतिभाग करने का मौका मिला और मुझे इस बात की बेहद खुशी है कि जो राष्ट्रपति पद की हमारे उम्मीदवार है वो पूर्व में हमारे मध्य में आई थी। एनडीए की तरफ से एक ऐसी प्रत्याशी हैं जो कि आदिवासी वर्ग से आती हैं और महिलाओं को भी एक सर्वोच्च सम्मान है जो लोकतंत्र की कह सकते हैं शीर्ष पद है, उस पर एक आदिवासी वर्ग की महिला का, ऊपर से एक महिला को वहाँ पर उस पद पर सुशोभित करने के लिए जो एनडीए और प्रधानमंत्री मोदी जी का जो निर्णय रहा है, उसके पक्ष में भारतीय जनता पार्टी के सभी 46 विधायक और साथ साथ मैं कह सकती हूँ कि हमारे निर्दलीय विधायक और बसपा के विधायकों ने अपने मत का प्रयोग किया है। मैं मानती हूँ कि द्रौपदी मुर्मू जी निश्चित रूप से ऐतिहासिक जीत दर्ज करेंगी और ये बहुत ही गौरव की बात है एक महिला के लिए भी और देश के लिए भी।
आज शाम 5 बजे तक ये चुनाव प्रक्रिया जारी रहेगी। जो विधायक है वो अपना मतों का प्रयोग करेंगे। आपको ये भी बता दें कि जो आज चुनाव हो रहे हैं, जो इसका परिणाम है वो 21 जुलाई को आएगा और 25 जुलाई को शपथ समारोह होगा नए राष्ट्रपति का। आपको ये भी बता दें जो अभी हमारे राष्ट्रपति हैं, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, उनका कार्यकाल 24 जुलाई को समाप्त हो रहा है, जिसके तहत अब 25 जुलाई को नए जो राष्ट्रपति चुने जाएंगे उनका शपथ समारोह होगा। साथ ही आपको ये भी बता दें कि जो ये इनडायरेक्ट वोटिंग हो रही है, इसमें इस बार जो सांसदों का वोट मूल्य है वो 700 है। और अभी अगर हम उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड के सभी भाजपा विधायकों का वोट मूल्य 3008 है, जिसमें अगर हम सांसदों का वोट मूल्य भी जोड़ दें तो लगभग 8000 के करीब जो ये वोट मूल्य है वो भाजपा के पास है। तो एक बड़ा वोट मूल्य भाजपा के पास है उत्तराखंड से भी अगर हम बात करें तो। साथ ही जब नामांकन हुआ था राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार जो हैं द्रौपदी मुर्मू जी, उनके जो प्रस्तावक थे वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बने थे और उनके साथ जो राजनाथ सिंह हमारे डिफेंस मिनिस्टर है वो अनुमोदक बने थे। वहीं अगर हम विपक्षी पद के उम्मीदवार की बात करें यशवंत सिन्हा जी की, तो उनके साथ 17 विपक्षी दल शामिल थे। साथ में जो विपक्ष के नेता हैं राहुल गांधी, वो उनके साथ आए थे और नामांकन के दौरान सभी ये जो विपक्षी दल के नेता हैं वो साथ रहे थे। अब आज ये देखना बाकी है कि अभी शाम 5 बजे तक कितने विधायक जो है वो अपना मतों का प्रयोग करते हैं और साथ ही जो इसका जो चुनाव परिणाम है उसके लिए भी इंतज़ार रहेगा। बाकी 3 दिन अभी हम इंतज़ार करेंगे और 21 जुलाई को जो ये चुनाव परिणाम है वो आ जाएंगे। कैमरामैन आकाश श्रीवास्तव के साथ रश्मि पवार मेहर, Devbhoomi Insider.
ही डाउनलोड करें Devbhoomi Insider app.